हेलो एवरीवन, आज हम बात करने जा रहे हैं अबाउट Acknowledgement यानी कि इकरार अंडर Muslim Law. आइए देखते हैं। पहले समझते हैं क्या होता है पेरेंटेज। पेरेंटेज का मतलब होता है हमारा रिश्ता हमारे पेरेंट्स के साथ। पहला होता है मैटरनिटी यानी कि हमारा लीगल रिश्ता हमारी माँ के साथ, और दूसरा होता है पैटर्निटी, हमारा लीगल रिश्ता हमारे पिता के साथ। ज़रूरत क्या होती है पेरेंटेज की? इसकी ज़रूरत होती है because of rights and responsibilities. हमारे पेरेंट्स हमको बहुत सारे अधिकार देते हैं, जैसे कि हमारी केयर, कस्टडी, इनहेरिटेंस। हमारे को संपत्ति मिलती है उनके मरने के बाद, तो इसलिए पेरेंटेज की बहुत इंपॉर्टेंस होती है। अब बात करते हैं अबाउट Acknowledgement. तो फॉर एग्जाम्पल एक लड़का है, उसके बारे में ये नहीं पता है कि उसकी पेटर्निटी क्या है, उसका पिता कौन है। ये जिस स्टेज के अंदर है वो है नॉट एस्टेब्लिश्ड कि उसका पिता कौन है या नॉट प्रूव्ड। तो अगर एक आदमी आता है और ये कहता है कि ये लड़का मेरा है या ये लड़की मेरी है, और वो बच्चा इस बात को मना नहीं करता है, तो ये मान लिया जाएगा कि वो बच्चा उस आदमी का है अपॉन सर्टेन कंडीशंस। आइए समझते हैं इसके बारे में। देखिए, सबसे पहले हमको ये समझना है कि इसका रिलेशन क्या है एडॉप्शन से। एडॉप्शन अगर बात करें तो is not allowed under Muslim law. इसके बारे में बताया गया अंडर चैप्टर नंबर 33, वहां पे यह बोला गया है कि एक ट्रू सन और एक अडॉप्टेड सन में फर्क होता है, और इसीलिए अडॉप्शन एक तरह से डिसअलाउड है अंडर Muslim Law, पर पूरी तरह से बाहर नहीं किया गया है। कोर्ट के सामने ये क्वेश्चन आया था एक बार कि क्या एडॉप्शन अलाउड है Muslim Law के अंदर। In the case of Mohammad Atiq Khan versus Union of India 2003 के अंदर, वहां पे कोर्ट ने यह कहा कि यह बात ऑलरेडी डिसाइडेड है in the case of Mohammad Allah Dad Khan versus Ismail Khan 1888, और यह कहा कि एडॉप्शन को परमिसिबल नहीं किया गया अंडर Muslim Law, पर उससे जुड़ा हुआ है कुछ Acknowledgement. आइए समझते हैं उसके बारे में। पहले बात करते हैं अबाउट एस्टेब्लिशमेंट ऑफ मैटरनिटी कि उस बच्चे की मां कौन है। देखिए, यहाँ पे दो अलग-अलग राय हैं in the case of Shia and Sunni. Sunni law की अगर बात करें तो यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट है कि अगर एक औरत ने एक बच्चे को पैदा कर दिया है तो वो ऑटोमेटिकली उसकी मां बन चुकी है, चाहे उस औरत की शादी हुई हो या ना हुई हो, यानी कि उसकी जो मैटरनिटी है वो एस्टेब्लिश हो चुकी है और वो अपनी मां से प्रॉपर्टी या इनहेरिटेंस ले सकता है। लेकिन शिया लॉ के अंदर ये कॉन्सेप्ट नहीं है। शिया लॉ के अंदर अगर आपको बच्चे को मैटरनिटी या पैटर्निटी प्रोवाइड करनी है तो फिर उस औरत की शादी होनी चाहिए। अगर वो बिना शादी के बच्चा पैदा कर चुकी है तो उस बच्चे को मैटरनिटी और पैटर्निटी कुछ नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं अबाउट एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पैटर्निटी कि उस बच्चे का पिता कौन होगा। देखिए, अगर डायरेक्टली बात की जाए तो बच्चे का पिता वो होगा जो उस बच्चे की मां से शादी करेगा, वो उसका पिता हो जाएगा। लेकिन दूसरा कॉन्सेप्ट यहां पे ये आता है कि जहां पे उस बच्चे की पैटर्निटी अनएस्टेब्लिश्ड है या नॉट प्रूव्ड है, तो वहां पे आता है concept of acknowledgement under Muslim law. आइए देखते हैं Acknowledgement. देखिए, one of the best books of Muslim law जो है वो है फैज बदरुद्दीन तैयब जी की। इनकी जो बुक का फोर्थ एडिशन है सेक्शन 225, वहां बताया गया है फीचर्स या एसेंशियल्स ऑफ Acknowledgement. आइए समझते हैं। तो पहला यह है कि paternity of the child is not established, यानी कि पहले से उसकी पेटर्निटी, उसका पिता कौन है ये पता ना हो। अगर उसका पिता मर चुका है तो इसका मतलब उसका पिता था, इसलिए वो ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड है। अगर एक बच्चे का पिता के बारे में मालूम है कि वो छोड़ चुका है तो भी उसका पिता था, ये एस्टैब्लिश्ड है। उसकी पैटर्निटी के बारे में कुछ भी जानकारी ना हो। दूसरी बात, एज ऑफ पार्टीज, यानी कि एक्नॉलेजर और एक्नॉलेज्ड। एक्नॉलेजर का मतलब होता है वो आदमी जो बच्चे को एक्नॉलेज कर रहा है और बच्चा हो जाएगा एक्नॉलेज्ड। यहां पे दोनों की एज के अंदर साढ़े बारह साल का फर्क होना चाहिए। यहां पे एज के बारे में नहीं बताया गया है, पर जो बाकी बुक्स हैं वहां पे बताया गया है साढ़े बारह साल। तो कम से कम उनका डिफरेंस जो है एज का वो होना चाहिए साढ़े बारह साल। थर्ड फीचर ये है कि अगर बच्चा जो है वो पंद्रह सोलह साल का हो चुका है, यानी कि वो आ चुका है प्यूबर्टी के अंदर, अब वो जवान हो चुका है और उसके पास पर्याप्त दिमाग है समझने का, तो वो ये मत बोल दे कि ये व्यक्ति जो बोल रहा है कि मैं इसका बेटा हूं, मैं इसका बेटा नहीं हूं। यानी कि वो उस Acknowledgement को अगर डिसअलाउ कर देता है तो फिर Acknowledgement पूरा नहीं हो पाएगा। चौथी बात कहता है कि पॉइंट ये बताता है कि देखिए, जब एक आदमी एक्नॉलेज करता है किसी बच्चे को कि ये मेरा बच्चा है, बाकी कंडीशंस अगर फुलफिल हो गई हैं तो, तो फिर ये माना जाएगा कि उस बच्चे की जो माँ है वो ऑलरेडी इसकी लीगली वेडेड वाइफ है। इसका यह भी मतलब है कि इस आदमी के अंदर और साथ ही इस बच्चे की माँ में ऐसे रिलेशन ना हो कि वो शादी ना कर सकें। इसका यह मतलब है कि देखिए, अगर हमारे पास डायरेक्ट प्रूफ है मैरिज का तो तो बेस्ट है, लेकिन अगर हमारे पास बिल्कुल मैरिज का कोई प्रूफ नहीं है तो कोई हमारी शादी को डिस्प्रूव ना कर दे कि ये दोनों भाई बहन हैं, शादी नहीं कर सकते थे इसलिए इसका बच्चा नहीं हो सकता। यानी कि अगर हमारे पास सारे के सारे प्रूफ हैं शादी के तो तो बेहतर है, लेकिन अगर हमारे पास प्रूफ नहीं है तो हमारे बीच में ऐसा कोई रिश्ता ना हो कि हम लोग शादी ना कर सकें। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट ये बताता है, आदमी होगा वो जब बच्चे को एक्नॉलेज करेगा तो वो केवल ये नहीं कहेगा कि ये मेरा बच्चा है, वो ये बात को स्वीकार कर लेगा कि ये मेरा जायज बच्चा है, लेजिटिमेट बच्चा है। तो फाइनली हमें इन बातों से क्या समझ में आया है ये देखते हैं कि जो Acknowledgement का मैनर है वो कुछ भी हो सकता है, यानी कि वो एक्सप्रेस हो सकता है, वो इंप्लाइड हो सकता है, वो बच्चा जिसको वो एक्नॉलेज कर रहा है वो लड़का भी हो सकता है, वो लड़की भी हो सकता है। दूसरी बात है एज की कि दोनों में जो डिफरेंस है बिटवीन एक्नॉलेजर और एक्नॉलेज्ड, यानी कि जो बच्चा है साढ़े बारह साल कम से कम फर्क होना जरूरी है। अगली बात है किसी और का बच्चा वो ना हो, यानी कि उसकी जो पेटर्निटी है वो एस्टेब्लिश ना हुई हो, नॉट प्रूफ्ड स्टेज में हो। अगली बात है ऑफस्प्रिंग ऑफ जिना। अगला पॉइंट क्या है कि ये बच्चा जो है वो ऑफस्प्रिंग ऑफ जिना ना हो, यानी कि जो बच्चा एक्नॉलेज किया जा रहा है कि ये मेरा बच्चा है वो बिना शादी के पैदा ना हुआ हो। दूसरी बात, उनमें जो शादी हुई हो वो ऐसी शादी हो जो या तो सही हो या तो इरेगुलर हो, यानी कि या तो सही हो या फिर फासिद हो, वो बातिल शादी नहीं हो सकती, वो बैड मैरिज वॉइड मैरिज नहीं हो सकती। बात यह है कि जो बच्चे को एक्नॉलेज किया जा रहा है वो इस बात को मना मत कर दे कि ये मेरा बाप नहीं है। वो तब ही कर सकता है जब उसके पास बराबर का दिमाग आया हो और वो प्यूबर्टी या फिर बराबर की स्थिति में आ चुका हो। पॉइंट है वो ये है कि एक बार अगर एक्नॉलेज हो चुका है और सारी कंडीशंस फुलफिल हो चुकी हैं तो फिर ये रिवोक नहीं हो सकता। यानी कि अगर एक बार मैंने कह दिया कि बच्चा मेरा है with all other conditions fulfilled, तो फिर ये बात कभी भी रिवोक नहीं हो सकती है, ये फाइनल हो चुकी है।
अब बात करते हैं कॉम्पिटेंसी ऑफ एक्नॉलेजर, यानी कि जो आदमी एक्नॉलेज कर रहा है बच्चे को उसमें क्या-क्या खूबियां होनी चाहिए। सबसे पहले वो मेजर हो, साउंड माइंड का हो, यानी कि उसके पास दिमाग बिल्कुल ठीक हो, वो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए सक्षम हो। अगली बात क्या कहता है कि उसकी जो एज हो वो एक्नॉलेजी की एज से साढ़े बारह साल कम से कम फर्क हो। इसका मतलब यह है कि उन दोनों में बाप और बेटे का रिश्ता होना पॉसिबल हो। अगली बात क्या है, the man must carry the intention of acknowledging, यानी कि उसके पास ऐसी इंटेंशन हो, इस इच्छा से करे कि ये जो बच्चा है ये मेरा लेजिटिमेट जायज बच्चा है, इस नजरिए से वो काम करे। अब देखिए एक बार acknowledgement हो गया, उसके बाद क्या-क्या लीगल चेंजेस आ जाएंगे। एक बार ऐसा हो गया तो फिर उस बच्चे को माँ-बाप दोनों मिल जाएंगे, यानी कि नेचुरल पेरेंट्स के रूप में दोनों लोग आ जाएंगे। अगली बात है सनशिप, वो केवल बच्चा ही नहीं, वो उसका लेजिटिमेट जायज बच्चा कहलाएगा उस आदमी का जिसने उसको एक्नॉलेज किया है। अगली बात है राइट टू इनहेरिट, क्योंकि वो उसका बच्चा बन चुका है तो उसके पास उनके मरने के बाद उनकी संपत्ति में अधिकार आ जाएगा, राइट टू इनहेरिटेंस आ जाएगा। साथ ही अगली बात है कि क्योंकि वो बच्चा एक्नॉलेज हो चुका है तो उस बच्चे की जो मां है वो भी राइटफुली लीगल वेडेड वाइफ बन चुकी है उस आदमी की जो पहले से ही मानी जा रही थी कि वो है, और साथ ही साथ उसके पास इनहेरिटेंस का अधिकार अपने पति से भी आ जाएगा। अगर आपको इस टॉपिक के बारे में और भी चीजें जाननी है, इसके बारे में और केसेस को रेफर करना है, तो आप जा सकते हैं मेरी वेबसाइट के ऊपर जो दिया हुआ है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। अब बात करते हैं कंक्लूजन की। कंक्लूजन के अंदर अनास इब्न मलिक ने बोला है प्रॉफिट मोहम्मद के लिए कि वो बच्चों से बहुत प्यार करते थे। I never saw anyone who has more compassion towards children than Allah's own prophet, यानी कि प्रॉफिट मोहम्मद के बारे में बोला है कि वो बच्चों से बहुत प्यार करते थे। इसी के साथ खत्म करते हैं सेशन को। Thank you everyone.